ये जो पर्टिकुलर क्वेश्चन आपको दिख रहा है, ये क्वेश्चन पूछा गया है UPSC CISF की एग्जाम में, जो कि सिर्फ तीन दिन पहले कंडक्ट की गई है। क्वेश्चन को पढ़ो, क्वेश्चन बोल रहा है which among the following legal maxims means we command, habeas corpus, mandamus, non bis in idem, audi alteram partem. इस क्वेश्चन में मैक्सिमम स्टूडेंट्स को सी और डी ऑप्शन नहीं आते होंगे, मगर मैं एक ऐसे अफलातून क्वेश्चन को आपके सामने क्यों लेके आया हूं और क्यों मैं आपको इतना प्रेशराइज करूंगा आप कि इस टॉपिक में हर एक शब्द को पढ़ के, समझ के और रट के जाना। आइए देखते हैं कि इस UPSC CISF के क्वेश्चन को पिछले दो सालों में यूपीएससी कितनी बार अलग-अलग तरीके से अलग-अलग एग्जाम में पूछ चुकी है, ताकि आप पहले इसका इंपॉर्टेंस समझो। यूपीएससी जियो साइंटिस्ट 2024 की एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा गया। इसके ऑप्शंस देखो, autrefois convict, non bis in idem, habeas corpus, audi alteram partem. आप में से मैक्सिमम लोगों ने मेरे जैसे सिर्फ हेबियस कॉर्पस के बारे में सुना होगा और बहुत ही ज़्यादा हुआ तो ऑडी अल्टरम पार्टम के बारे में, और बताता हूं ऐसा क्यों। आप में से मेजॉरिटी लोगों को ये तीनों ही चीज़ें नहीं आती होंगी, ठीक है। ये क्वेश्चन है यूपीएससी जियो साइंटिस्ट की एग्जाम में पूछा हुआ, जो कि कंडक्ट की गई थी 2024 में, मतलब कि बहुत ही रिसेंट में। अब मैं आपको एक और क्वेश्चन दिखाता हूं। इस क्वेश्चन को देखो, ऑप्शंस को देखो, autrefois acquit, non bis in idem, autrefois convict, audi alteram partem. ये जो पर्टिकुलर क्वेश्चन है, मैं चाहता हूं कि आप लोग सब जाके देखो, ठीक है। ये जो पर्टिकुलर क्वेश्चन है ये है सीडीएस में पूछा हुआ 2022 में, ठीक है। तो क्या आप ये बात समझ पा रहे हो कि सीडीएस 2022 में जो क्वेश्चन पूछा गया वो यूपीएससी जियो साइंटिस्ट में रिपीट हुआ है? ये आप समझ पा रहे होगे। अब मैं आपको बताता हूं यूपीएससी सिविल सर्विसेज prelims 2023 के क्वेश्चन। ये है UPSC civil services prelims 2023 का क्वेश्चन, जहां पे पूछा हुआ है ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ का मतलब क्या होता है। ये जो पर्टिकुलर क्वेश्चन है ये बेस्ड था ऑडी अल्टरम पार्टम पे, जिसका मतलब होता है कि दूसरी साइड को भी आप जरूर सुनोगे।
हर पार्टी का ये राइट होता है to be heard, right to be heard. इसे कहते हैं रूल ऑफ फेयर हियरिंग। और इसीलिए जो upsc prelims 2023 में क्वेश्चन पूछा गया था, जहां पे इसका आंसर था प्रिंसिपल ऑफ नेचुरल जस्टिस, यहां पे ये जो क्वेश्चन का आंसर निकल रहा था वो निकल रहा था ऑडी अल्टरम पार्टम पे। तो बहुत अच्छी प्रोबेबिलिटी यहाँ पे हमें देखने को मिल रही है कि इस ट्रेंड को यूपीएससी 2024 में फिर से दोहराएगा। और अगर उसने क्वेश्चन को फिर से दोहराया तो बहुत अच्छी प्रोबेबिलिटी है कि आपको इस तरीके के ऑप्शंस देखने को मिलेंगे जो आपको यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं। तो अच्छा ये है कि इनका मतलब हम अभी से पढ़ के जाएं। तो सबसे पहले ऑट्रेफॉइस कन्विक्ट के बारे में, यहाँ पे ऑप्शन ए है, यहाँ पे ऑप्शन सी है। ऑट्रेफॉइस कन्विक्ट का मतलब होता है, कन्विक्ट का मतलब कन्विक्टेड से समझ पा रहे हो, ठीक है। इसका मतलब होता है you can not try a person for an offence for the reason that he has been previously been convicted in offence. मतलब कि अगर आप उसे पहले ही किसी ऑफेंस में कन्विक्ट कर चुके हो तो उसी ऑफेंस पे वापस से आप उस व्यक्ति को कन्विक्ट नहीं करोगे। ये कहता है ऑट्रेफॉइस कन्विक्ट। इसके बाद आता है non bis in idem. Non bis in idem का मतलब होता है, इसके पीछे का जो प्रिंसिपल है वो है डबल जियोपार्डी। डबल जियोपार्डी आप सबने पढ़ा होगा। सिंपली नॉन बिस इडेम आपको लिखा हुआ आएगा तो इसका मतलब होता है एक ऐसा इशू जो एक बार डिसाइड कर दिया हो जुडिशरी ने, उसे आप फिर से रेज नहीं करोगे। एक ऐसा इशू जो जुडिशरी ने सॉर्ट आउट कर दिया हो, उस पर डिसीजन ले लिया हो, उसे वापस से रेज नहीं किया जाएगा। हैबियस कॉर्पस का आप सब जानते हो, to have the body of. Audi alteram partem का मतलब हम पहले ही देख चुके हैं कि हर व्यक्ति को अपॉर्चुनिटी मिलनी चाहिए अपनी बात कहने के लिए। That mean a person must be given an opportunity to be heard before any decision is made, जो कि उसके इंटरेस्ट को अफेक्ट कर रहा है। तो ये हमने इसमें सारे मतलब देख लिए। अब आपके लिए होमवर्क ये है, आप ये बताओगे कि ऑट्रेफॉइस एक्विट का क्या मतलब होता है नीचे चैट सेक्शन में। एट द एंड दोस्तों मैं आपको ये बता दूं कि हम पूरे जियो साइंटिस्ट के पेपर को सिविल सर्विसेज के लिए सॉल्व कर चुके हैं कि किस तरीके से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, किन एरियाज में यूपीएससी का फोकस है। Everything we had already discussed. अगर आपने उस वीडियो को अभी तक नहीं देखा है जहां पे हमने इन सारे क्वेश्चंस को बहुत इलेबोरेटली डिस्कस किया है, तो आप जाके देख सकते हो। साथ ही जो भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की लिस्ट है for UPSC civil services prelims 2024, वो भी मैंने हर सब्जेक्ट की आप लोगों के लिए बना दी है, अलॉन्ग विथ पीटी 365 की टॉपिक को कैसे पढ़ना है, कौन-कौन से टॉपिक में कौन-कौन सी चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं और प्रीवियस ईयर में उनसे कैसे क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं और आपको अब किस तरीके से तैयार होके जाना है। ये सारी चीज़ें मैं आपको प्रोवाइड कर चुका हूँ। I hope so कि आपने सारे वीडियोस देख लिए होंगे। अगर आपका कुछ मिसिंग हो, you have enough time, do complete them. They are very very important for prelims 2024. That's it from my side for this particular topic. We'll meet you soon. Till then, keep shining. Have a good day.